दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। पिछले लोकसभा के अंदर यानी कि मोदी पार्ट टू की सरकार के अंदर संसद में एक बिल पास हुआ था। वो बिल बाद में कानून की शक्ल ले गया और उस कानून के अंदर ये है कि महिलाओं को 33 परसेंट आरक्षण मिलेगा। लोकसभा और विधानसभा, राज्यसभा, इन सभी में महिलाओं को 33 परसेंट आरक्षण मिलेगा, ये बात तय हो गई। लोकसभा में बिल पास होने के बाद, कानून बनने के बाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और तमाम भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने नारी शक्ति वंदन अधिनियम पारित होने के बाद इसकी खूब वाहवाही ली। इसके साथ साथ तमाम राजनीतिक दलों ने भी इसकी खूब वाहवाही ली कि सभी के अंदर एक बात गई कि भैया चलिए, महिलाओं के लिए जो महिला सशक्तिकरण की बात थी वो पूरी हो गई। दो हज़ार उनतीस के चुनाव में संभवतः ये अधिनियम चालू होगा, दो हज़ार उनतीस का जो चुनाव होगा। लेकिन उससे पहले महिलाओं को कितनी भागीदारी दी, ये कई बार चर्चा का विषय बनता है। अब क्योंकि हरियाणा में चुनाव है, Haryana Vidhan Sabha Chunav के लिए कौन से राजनीतिक दल ने कितनी महिलाओं को भागीदारी दी, इस बात की अब चर्चा बहुत जोरों पर है। अगर 33 फीसद की बात की जाए तो हरियाणा में 90 विधानसभा की सीटें हैं और उस लिहाज से 30 विधानसभा की सीटें महिलाओं को दी जानी चाहिए थी। लेकिन अगर आप धरातल पर जाकर के देखें तो भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस हो और या कोई और राजनीतिक दल हो, नारी शक्ति वंदन अधिनियम और महिला सशक्तिकरण की बात करने वाले राजनीतिक दलों ने महिलाओं को कहीं कोई विशेष तवज्जो नहीं दी। अगर आप दोनों पार्टियों की सूचियों को एनालाइज करें, जो मैं आपको अगले वीडियो में करके बताऊंगा, तो उसके अंदर 33 फीसद तो आप छोड़िए जनाब, 10 फीसद तक भी बात नहीं बनी। इस वीडियो में मैं आपसे चर्चा में हूं खासकर फरीदाबाद लोकसभा को लेकर। फरीदाबाद लोकसभा सीट जहां पर कि क्योंकि हरियाणा की सभी 10 लोकसभाओं में 9-9 विधानसभा की सीटें हैं। फरीदाबाद लोकसभा जिसमें कि 9 विधानसभा की सीटें हैं, अगर मैं आपसे बात करूं तो भारतीय जनता पार्टी के सभी 9 कैंडिडेट सामने आ चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी के बाद कांग्रेस के भी सभी 9 कैंडिडेट सामने आ चुके हैं। अगर भारतीय जनता पार्टी की आपसे मैं बात करूं तो 9 कैंडिडेट में भारतीय जनता पार्टी को फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र में, यानी कि फरीदाबाद और पलवल दोनों जिलों में एक भी महिला कैंडिडेट नहीं मिली।
एक भी महिला कैंडिडेट नहीं मिली। भारतीय जनता पार्टी से अगर टिकट की दावेदारी की आपसे मैं बात करूं कि टिकट की दावेदारी करने वाले कौन लोग थे, तो सबसे प्रमुख नाम तो बड़खल विधानसभा से सीमा त्रिखा कहा जाता है। सीमा त्रिखा जो प्रदेश की शिक्षा मंत्री हैं, 2009, 14, 19 तीन चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने उनको अपना कैंडिडेट बनाया था। दो चुनाव सीमा त्रिखा जीत गई थी। इस चुनाव में एंटी इनकम्बेंसी का डर था या जाने कई कारण कोई भी रहा हो, सीमा त्रिखा का टिकट भारतीय जनता पार्टी ने काट दिया और उनकी जगह धनेश अदलखा कैंडिडेट हुए। अगर बाकी सीटों की बात आपसे करें, बाकी की जो आठ सीटें बचती हैं, यानी कि पिछले सदन के अंदर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र में एकमात्र सीमा त्रिखा कैंडिडेट थी जिनका टिकट कटा। और बाकी विधानसभा सीटों की आपसे मैं बात करूं तो तिगांव से राजेश नागर को मिला, फरीदाबाद से विपुल गोयल को मिला, बल्लभगढ़ से मूलचंद शर्मा को मिला, फरीदाबाद एन I T eighty six से सतीश फागना को मिला, प्रथला विधानसभा में टेकचंद शर्मा आए, पलवल में गौरव गौतम को मिला, होडल में हरेंद्र रामरतन को मिला और हथीन में मनोज रावत को मिला। आपको मैं बता दूं, हथीन और होडल दो विधानसभा और थी जहां पर भारतीय जनता पार्टी का टिकट मांगने वाली दो महिलाएं थी। हथीन विधानसभा क्षेत्र में लंबे समय बाद कोई महिला चुनाव मैदान में उतरने की तैयारी में थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की टिकट कमेटी में उनको कंसीडर ही नहीं किया गया। जो महिला कैंडिडेट की डिमांड थी, जो महिला कैंडिडेट बनना चाह रही थी, वो थी रश्मि सहरावत, भारतीय जनता पार्टी की महिला मोर्चे की प्रदेश सह कोषाध्यक्ष। लेकिन राजनीतिक सूत्र बताते हैं कि रश्मि सहरावत के नाम पर चर्चा तक भी नहीं हुई। अगर मैं दूसरा नाम करूं तो भारतीय जनता पार्टी से होडल विधानसभा से एक और कैंडिडेट तैयारी में थी जो भाजपा की टिकट की डिमांड में थी, टिकट मांग रही थी और अब वो निर्दलीय चुनाव मैदान में है, वो है नवीन रोहिला। नवीन रोहिला ने भी भारतीय जनता पार्टी की टिकट के लिए आवेदन किया था, उनका नाम भी चला था। राजनीतिक क्षेत्रों में चर्चाएं हैं कि नवीन रोहिला के नाम पर गंभीर मंथन भी हुआ, लेकिन अंत में टिकट मिला हरेंद्र रामरतन को और हरेंद्र रामरतन आज नामांकन करके और अपने चुनाव प्रचार को शुरू कर देंगे। नवीन रोहिला यहां पर निर्दलीय चुनाव लड़ेंगी। तो ये बात तो हुई उस पार्टी की जिसने नारी शक्ति वंदन अधिनियम को लोकसभा में पारित कराने के बाद में ये दम ठोका था कि वो महिलाओं का सम्मान करेंगे। कितना सम्मान मिला आपके सामने है। अगर मैं अगली बात करूं तो कांग्रेस की बात आएगी। कांग्रेस के अंदर कांग्रेस पार्टी ने एक विधानसभा क्षेत्र से अपना कैंडिडेट महिला को बनाया है। कांग्रेस ने जो नौ कैंडिडेट अपने दिए हैं उसके अंदर तिगांव में रोहित नागर को टिकट मिला है, यशपाल नागर के बेटे हैं।
उसके बाद में फरीदाबाद में लखन सिंगला को टिकट मिला है। फरीदाबाद एनआईटी 86 में नीरज शर्मा कैंडिडेट होंगे। बड़खल में विजय प्रताप फिर से कैंडिडेट हैं। प्रथला में रघुवीर सिंह तेवतिया को नुमाइंदा बनाया गया है। पलवल के अंदर करण सिंह दलाल हैं, होडल के अंदर चौधरी उदयभान हैं जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, और हथीन में मोहम्मद इसराइल को टिकट मिला है। कांग्रेस ने बल्लभगढ़ विधानसभा से जरूर पराग शर्मा को, श्रीमती पराग शर्मा को अपना कैंडिडेट बनाया है। तो फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र में आप मान सकते हैं कांग्रेस ने लगभग 12 परसेंट प्रतिनिधित्व दिया महिला शक्ति को। अन्य पार्टियों की बात करें अगर, तो मैं आपको होडल विधानसभा का ही बता दूं कि जो महिला और दावेदार थी सुनीता सौरौत टिकट मांग रही थी। सानू यश तंवर के नाम से उनकी Facebook आईडी है। सुनीता सौरौत मोक्ष फाउंडेशन के नाम से एक एनजीओ भी चलाती हैं। पिछले लंबे समय से चुनावी तैयारी में थी। इंडियन नेशनल लोकदल में वो शामिल भी हुई, अभय सिंह चौटाला को उन्होंने ज्वाइन भी किया, लेकिन उनको इंडियन नेशनल लोकदल ने अपना कैंडिडेट नहीं बनाया। अब उन्होंने इंडियन नेशनल लोकदल और बसपा गठबंधन ने सुनील के मंडोतिया को अपना प्रत्याशी बनाया है और सुनीता तंवर भी अब निर्दलीय चुनाव मैदान में होंगी। यानी कि होडल विधानसभा क्षेत्र जहां पर आज तक कोई महिला चुनाव मैदान में नहीं थी, पहली बार अपने दम पर यानी कि निर्दलीय चुनाव मैदान में दो महिलाएं उतरी हैं, नवीन रोहिला और सुनीता तंवर। और अगर कांग्रेस की बात मैंने आपको बता दी कि कांग्रेस ने अपनी पार्टी का जो कैंडिडेट बनाया है वो पराग शर्मा को एक टिकट दिया है महिला को। अन्य राजनीतिक दलों की बात करें तो फिर आज़ाद समाज पार्टी और जेजेपी गठबंधन ने, इन्होंने भी अपना एक टिकट एक महिला को दिया है, निशा वाल्मीकि, वो चुनाव लड़ेंगी फरीदाबाद से। और इंडियन नेशनल लोकदल और बसपा गठबंधन से मुझे कोई ऐसा प्रत्याशी नजर नहीं आ रहा जिसके नाम की मैं आपसे चर्चा करूं कि जो महिला प्रत्याशी हों। तो जो प्रमुख राजनीतिक दलों की अगर बात करें तो नारी शक्ति वंदन अधिनियम पारित करवाने वाले, उसकी वाहवाही लेने वाले भारतीय जनता पार्टी को पूरे नौ विधानसभा क्षेत्रों में कोई कुशल या योग्य महिला प्रत्याशी नहीं मिली, तो कांग्रेस को मात्र एक प्रत्याशी खड़ा करके अपनी खानापूर्ति की। आपको क्या लगता है कि क्या ये सारी बातें जो चलती हैं राजनीति के अंदर, क्या हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और की कहावत पर खरी उतरती हैं? और आपको क्या लगता है कि नारी शक्ति वंदन अधिनियम पारित कराने के बाद जिस प्रकार से वाहवाही ली गई, उसका आने वाले दिनों में क्या असर होगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।